Hello everyone and welcome to English Learning Camp. आज हम पढ़ने लगे हैं future perfect tense के बारे में। Let's start. सबसे पहले हम देखते हैं कि future perfect tense को हम इस्तेमाल किस टाइम पे करते हैं। It is used to express an action which the speaker assumes will have completed or occurred in the future. यानी कि किसी ऐसे एक्शन को एक्सप्रेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिसमें स्पीकर ये फ़र्ज़ करता है, उसको लगता है कि जो भी एक्टिविटी है, जो भी टास्क है वो फ्यूचर में, मुस्तकबिल में आने वाले टाइम में मुकम्मल हो जाएगा। It gives a sense of completion of a task that will happen in future. और ये सेंस देती है कि जो कंप्लीशन है टास्क की, जो यानी टास्क का मुकम्मल होने का जो काम है वो जल्दी फ्यूचर में पूरा हो जाएगा। अब इसको हम एग्जांपल से समझते हैं। She will have bought a new laptop. वो एक नया लैपटॉप ख़रीद चुकी होगी, यानी जो लैपटॉप ख़रीदने का काम है वो फ्यूचर में कर लिया जाएगा। आई होप आपका ये क्लियर हो गया कि future perfect tense को हम इस्तेमाल किस टाइम पे करते हैं। This tense is also sometimes used to express completion of an action in future before another activity occurs. यानी आप फ़र्ज़ करें कि दो काम, दो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, तो किसी दूसरी एक्टिविटी के होने से पहले, ख़त्म होने से पहले जो पहली एक्टिविटी है वो कर ली जाएगी या जो भी पहला काम है वो हो जाएगा। For example, she will have learn Spanish before she moves to Spain. यानी स्पेन जाने से पहले वो स्पेनिश सीख चुकी होगी। अब दो काम हो रहे हैं, एक तो स्पेन मूव होने का और दूसरा स्पेनिश सीखने का। तो स्पेन मूव होने वाली जो एक्टिविटी है, ये एक्टिविटी फ़र्ज़ कर लें नंबर टू है, और जो स्पेनिश सीखने वाली एक्टिविटी है वो एक्टिविटी नंबर वन है। तो एक्टिविटी नंबर वन जो है वो टू के होने से पहले कंप्लीट हो चुकी होगी। तो ये जो थे ये इसके यूज़ थे। इसके बाद है यूज़ ऑफ हेल्पिंग वर्ब्स। अब हेल्प, यहाँ दो हेल्पिंग वर्ब हम इस्तेमाल करते हैं, विल हैव और शैल हैव का। अब हम देखते हैं कि हम विल हैव का हेल्पिंग वर्ब किन के साथ लगाते हैं। अगर हमारा subject he, she, it, you या दे आ रहा है तो हमने विल हैव का इस्तेमाल करना है। लेकिन अगर हमारा जो सब्जेक्ट है वो आई और वी है तो हमने शैल हैव का इस्तेमाल करना है। दूसरी बात, शैल हैव का इस्तेमाल सिर्फ हमने आई और वी के साथ करना है। इसके अलावा सिंगुलर है, प्लूरल है, जो भी आ रहा है उन सब के साथ हमने विल हैव का हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करना है। फॉर्म ऑफ वर्ब हम इसमें थर्ड इस्तेमाल करेंगे, जैसे They will have enjoyed the party, वो पार्टी इंजॉय कर चुके होंगे या वो पार्टी से लुत्फ़अंदोज़ हो चुके होंगे। अब विल हैव हमारा यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब दिया हुआ है और इंजॉयड जो है ये थर्ड फॉर्म दी हुई है। Enjoy first form, enjoyed second और इंजॉयड ही थर्ड फॉर्म होती है। तो यहाँ पे ये थर्ड फॉर्म दी हुई है। अब दे के साथ हमने विल हैव का हेल्पिंग वर्ब लगाया। शैल हैव का हेल्पिंग वर्ब सिर्फ आई और वी के साथ आता है। नेक्स्ट है I shall have gone home, मैं घर जा चुका हूँगा। Go first form of verb, went second और गॉन थर्ड। तो अब गॉन जो है ये यहाँ पे थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब दी हुई है और आई के साथ हमने शैल हैव का हेल्पिंग वर्ब लगाया। नेक्स्ट है पॉजिटिव सेंटेंसेस। सबसे पहले हम स्ट्रक्चर देखते हैं या फार्मूला कि जब भी हम एक सेंटेंस बना रहे हैं तो सबसे पहले क्या चीज़ आएगी, उसके बाद क्या लगाना है, हेल्पिंग वर्ब कब आएगा, ऑब्जेक्ट कब आएगा। सारे tenses में या स्ट्रक्चर ही सेंटेंस का क्या होता है कि सबसे पहले हम सब्जेक्ट लगाते हैं। सब्जेक्ट कहते हैं डूअर ऑफ एन एक्शन को, यानी काम करने वाला कौन है। इसके बाद जो भी हमारा हेल्पिंग वर्ब है, अब क्योंकि हम Future Perfect कर रहे हैं और इसका हेल्पिंग वर्ब विल हैव और शैल हैव है, तो यहाँ हम विल हैव या शैल हैव सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो सा भी आ रहा है वो लगा देंगे। इसके बाद थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब लगाएंगे और इसके बाद ऑब्जेक्ट लगा देंगे। जैसे he will have locked the door, वो दरवाजे को ताला लगा चुका होगा। अब विल हैव क्या है, यहाँ हमारा हेल्पिंग वर्ब दिया हुआ है, ठीक है। लॉक्ड क्या है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब दी हुई है, लॉक फर्स्ट, लॉक्ड सेकंड और लॉक्ड ही थर्ड। सबसे पहले हमने अपना सब्जेक्ट लगाया, फिर हेल्पिंग वर्ब लगाया, फिर हमने अपनी फॉर्म ऑफ वर्ब लगाई थर्ड और फिर ऑब्जेक्ट। तो जब भी एक सेंटेंस बनाना है स्ट्रक्चर यही रहेगा। टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब या फॉर्म ऑफ वर्ब चेंज हो सकते हैं, लेकिन ये जो तरतीब है सब्जेक्ट की, हेल्पिंग वर्ब की, मेन वर्ब की या ऑब्जेक्ट की, ये सेम ही रहती है। मेन वर्ब कहते हैं एक्शन क्या हो रहा है सेंटेंस में, काम क्या किया जा रहा है। अब इसमें ताला लगाने का काम किया जा रहा था। You will have finish the task, आप टास्क मुकम्मल कर चुके होंगे। अब इसमें एक्शन क्या हो रहा है, टास्क मुकम्मल करने का काम किया जा रहा है। अब यू के साथ हमने विल हैव का हेल्पिंग वर्ब लगाया। इसके बाद है the children will have played hockey, बच्चे हॉकी खेल चुके होंगे। अब चिल्ड्रन जो है ये यहाँ प्लूरल दिया हुआ है, ज़्यादा बच्चों की बात कर रहे हैं। चाइल्ड एक बच्चे की, चिल्ड्रन ज़्यादा बच्चों की। चिल्ड्रन के साथ कई दफ़ा कुछ लोगों ने एस लगाया हुआ था जो कि गलत होता है, चिल्ड्रन के साथ एस आना ही नहीं है, चिल्ड्रन ऑलरेडी प्लूरल फॉर्म है। विल हैव प्लेड हॉकी, बच्चे हॉकी खेल चुके होंगे। अब बेशक ज़्यादा लेकिन हमने ये नहीं करना कि हम ज़्यादा के साथ शैल हैव लगाएं। शैल हैव सिर्फ आई और वी के साथ आना है, बाकी सिंगुलर प्लूरल जो भी दिया हुआ है सबके साथ विल हैव का हेल्पिंग वर्ब ही आना है। प्लेड यहाँ पे थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब दी हुई है। इसके बाद है they will have started a new job, वो नई जॉब स्टार्ट कर चुके होंगे। अब मेन वर्ब यहाँ पे क्या है, शुरू करने की। We shall have taken part in drama, हम ड्रामा में हिस्सा ले चुके होंगे। अब यहाँ पे हमने शैल हैव का हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल किया है क्योंकि सब्जेक्ट जो हमारा डूअर ऑफ एन एक्शन है, ड्रामा में हिस्सा लेने का काम कौन कर रहा है, वी, हम कर रहे हैं। तो वी यहाँ पे हमारे सब्जेक्ट की जगह पे आया हुआ है, डूअर ऑफ एन एक्शन है वो आया है, इस वजह से हमने यहाँ पे शैल हैव का हेल्पिंग वर्ब लगाया। नेक्स्ट है नेगेटिव सेंटेंसेस। अब जो मेन बात है वो ये है कि हमने नेगेटिव सेंटेंसेस में नॉट कहाँ पे लगाना है। सबसे पहले स्ट्रक्चर इसका यह सब्जेक्ट आ जाएगा, इसके बाद विल और शैल आ जाएंगे। विल और शैल के फ़ौरन बाद हमने नॉट लगा देना है, हैव अभी हमने नहीं लगाया, हैव हमने लगाना है नॉट के बाद। इसके बाद थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट। यहाँ मिस्टेक हमेशा इस चीज़ की होती है कि जहाँ शी विल हैव नॉट, ये गलत है, नॉट हमने इनके दरमियान में लगाना है। जैसे they will not have made this mistake, वो ये गलती नहीं कर चुके होंगे। अब विल और हैव के दरमियान में नॉट आया। I shall not have opened your letter, मैं आपका ख़त नहीं खोल चुका हूँगा या चुकी होंगी। अब यहाँ पे भी नॉट हमने शैल और हैव के दरमियान में लगाया। अगर हम इसको इस तरह से लिखते हैं I shall have not open your letter, तो ये गलत होगा, ये इसके दरमियान में ही आना। He will not have answered the questions, उसने सवालात के जवाबात नहीं दिए होंगे। अब ही जो है ये लड़के, एक लड़के की तरफ इशारा करता है। अब विल नॉट हैव हमने लिखा है, आंसर्ड और लगानी जो हमारे नेगेटिव सेंटेंसेस होंगे उनमें भी हमने थर्ड फॉर्म ही इस्तेमाल करनी है। पॉजिटिव या अफर्मेटिव सेंटेंसेस में भी थर्ड फॉर्म ही इस्तेमाल करनी है, मेन वर्ब जो हमारा एक्शन हो रहा है उसकी। और नेगेटिव में भी हमने थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब ही इस्तेमाल करनी है, ये चेंज नहीं होनी। स्ट्रक्चर इसका भी वही रहना है, सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, सिर्फ ये हेल्पिंग वर्ब एक तरह से यूँ समझना डिवाइड हो जाएगा, नॉट दरमियान में आ जाएगा। They will not have reached home, वो घर नहीं पहुंच चुके होंगे। अब रीच्ड यहाँ पे थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब दी हुई है और होम से पहले दूसरी बात कोई भी प्रपोजिशन नहीं आती। You will not have seen us, आप हमें नहीं देख चुके होंगे। See first form of verb, saw S A W saw second और सीन यहाँ पे थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब दी हुई है। अब नॉट हमने विल और हैव के दरमियान में लगाया।
नेक्स्ट है इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस। इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस कहते हैं वो सेंटेंसेस जिसमें हम कोई क्वेश्चन पूछते हैं, सवाल करते हैं। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा? विल और शेल, सिर्फ विल और शेल स्टार्ट में आ जाएंगे, इसके बाद सब्जेक्ट या जो हमारा डूअर ऑफ एन एक्शन है वो आ जाएगा, इसके बाद हमने हैव लगाना है, फिर थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पे भी हमने जो हमारा एक तरह से ये समझ लें हेल्पिंग वर्ब जो है उसको डिवाइड कर दिया, विल और हैव को, शेल और हैव को, इन दोनों को दो दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। examples हैं, will they have approved this map, क्या वो इस नक्शे को अप्रूव कर चुके होंगे। अप्रूव्ड अब थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब यहाँ हमने लगाई हुई है, अप्रूव फर्स्ट, अप्रूव्ड सेकंड और अप्रूव्ड ही third. Shall I have gone to America, क्या मैं अमेरिका जा चुका होऊंगा। अब हमने यहाँ पे शेल क्यों लिखा है, क्योंकि जो डूअर ऑफ एन एक्शन है, जो सब्जेक्ट हमारा दिया हुआ है वो आई है, और आई और वी के साथ हमने शेल हैव का हेल्पिंग वर्ब लगाना है। इसके बाद है shall we have taken part in drama. अब यहाँ पे भी हमने शेल और हैव को टू पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, शेल को अलग किया हुआ है, हैव को अलग किया हुआ है। क्या हम ड्रामा में हिस्सा ले चुके होंगे। Will they have played hockey, क्या वो हॉकी खेल चुके होंगे। Will you have bought a bike, क्या आप बाइक ख़रीद चुके होंगे। Buy first form of verb होती है, बॉट सेकंड और बॉट ही थर्ड, और इसको बॉट पढ़ते हैं, बाउट नहीं पढ़ते, और ये थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब दी हुई है। तो पॉजिटिव सेंटेंसेस में भी मेन वर्ब थर्ड फॉर्म आएगी, नेगेटिव में भी और इंट्रोगेटिव में भी। आई होप आपको इसकी अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो please like, share and subscribe. Thank you.